तो आज से कुछ दिन पहले मैंने अपने वीडियोस के डिस्क्रिप्शन में अपना एक नंबर डालना शुरू किया। उसके बाद लोगों का क्वेरी आना शुरू हो गया। बहुत सारे लोगों का क्वेरी आया, मोर देन हंड्रेड लोगों ने मुझे मैसेज किया और ऑलमोस्ट 80% trader का सवाल एक ही था, सर मैं प्रॉफिट तो करता हूं, मेरा स्ट्रेटजी काम करता है, बट मैं फिर भी ओवरऑल लॉस में चला जाता हूं, क्या करूं? अब इसका एग्जैक्ट सॉल्यूशन मैं आपको WHATSAPP या इंस्टाग्राम पर डायरेक्टली टेक्स्ट करके तो बता नहीं सकता हूं। तो मैंने प्लान किया है कि आज इस वीडियो में मैं आपको पूरा का पूरा गाइडलाइन दूंगा कि कैसे आप, अगर आपका स्ट्रेटजी काम कर रहा है, आप बढ़िया परफॉर्म कर रहे हो, बट ओवरऑल लॉस में चले जाते हो, तो आप कैसे अपना प्लान कर सकते हो trading को कि आप ओवरऑल लॉस में ना जाके ओवरऑल प्रॉफिट में रहो और मार्केट से पैसा ला सको। देखो, मैं जानता हूं कि आप क्या मिस्टेक करते हो, एग्जैक्टली बता रहा हूं। वीडियो देखते देखते आपको भी पता चल जाएगा कि हाँ यही बात है, यही सॉल्यूशन हमें चाहिए था, थैंक यू सर। लेकिन वीडियो में पूरा फोकस आपको देना होगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखो, सबसे पहला चीज जो समझो, मार्केट में दो तरह के पार्टिसिपेंट्स हैं, एक जिसके पास कोई एज है और दूसरा पार्टिसिपेंट जिसके पास कोई एज नहीं है। अब मार्केट में ट्रेड तो दोनों कर रहे हैं और भी बहुत सारे बंदे हैं जिनके पास कुछ भी नॉलेज भी नहीं है। अब सारे लोग जब आके मार्केट में ट्रेड कर रहे हैं तो पैसा मार्केट में लॉन्ग टर्म में, शॉर्ट टर्म का बात नहीं हो रहा है। एक होता है कि बंदा आया trading में, आज ट्रेड लिया फाइव थाउजेंड कमा लिया मार्केट से, कल भी ट्रेड लिया फाइव थाउजेंड कमा लिया मार्केट से। वो मार्केट से कमा के वो ले नहीं जा सकता है, वो पैसा उसको दे के ही जाना होगा मार्केट में, वो घर लेके नहीं जा पाएगा वो पैसा। बट अगर आप बात करो लॉन्ग रन में कि मैं मार्केट में आया आज ट्रेड करने, मेरा आज फाइव थाउजेंड भी लॉस हो जाए कोई परवाह नहीं, कल फिर फाइव थाउजेंड लॉस हो फिर भी कोई परवाह नहीं, क्योंकि लॉन्ग टर्म में मैं मार्केट से पैसा लेके आऊंगा। ये वही बंदा कर पाएगा जिसके पास कोई एज है। अगर किसी के पास एज नहीं है तो सबसे पहले आपको एज डेवलप करना होगा। उसके लिए चाहो तो आप बहुत सारे वीडियोस देख सकते हो, आपको कुछ ना कुछ एज मिल जाएगा और वो एज आपको डेवलप करना होगा। लेकिन दिक्कत यह है ना कि अगर आपने एज डेवलप भी कर लिया, बहुत तगड़ा एज बनाया आपने मार्केट में, बट उसके बावजूद आप लॉस में रहोगे अगर आप उसको सही ढंग से एग्जीक्यूट नहीं करते हो। कैसे करना है सही ढंग से एग्जीक्यूट, एक एग्जांपल दूंगा, कंप्लीटली आपको समझ में आएगा कि जो मैं बातें बोल रहा हूं उसका क्या पॉइंट है। तो चलिए स्क्रीन पे चलते हैं और समझते हैं एक बहुत तगड़े एग्जांपल के साथ। सबसे पहला चीज देखो, फाइव डे रिजल्ट। मैं कभी भी वन डे रिजल्ट पे बिलीव नहीं करता हूं, या आपको भी नहीं करना चाहिए। एक दिन का प्रॉफिट आपका प्रॉफिट नहीं होता है, एक दिन का लॉस आपका लॉस नहीं होता है, फाइव डे का भी प्रॉफिट आपका प्रॉफिट नहीं होता है एंड फाइव डे का भी लॉस आपका लॉस नहीं होता। बट फिर भी आप यहां पे एक छोटा मोटा अनुमान लगा सकते हो कि आप एक पांच सैंपल को लिए हो अपने सामने, एक सैंपल पे फैसला नहीं किया है। अब जो मैं समझाना चाहता हूं उसके लिए फाइव डे इनफ है। एग्जैक्टली आप रिलेट करोगे इस चीज से। देखो, मान लो आप मार्केट में आए ट्रेड करने, पहला दिन आप ट्रेड की, ठीक है, आपने तय किया कि मैं डिसिप्लिन फॉलो करूंगा, मेरे पास एक एज है, इस एज में रिस्क रिवॉर्ड जो है वन इस टू थ्री है और ट्रेड का विन रेट भी लगभग लगभग फिफ्टी परसेंट है। ओवर अ लॉन्ग पीरियड आप पैसा बनाओगे अगर इस एज को फॉलो करोगे। दिक्कत कहां है? दिक्कत यह है कि पहला दिन जब आप ट्रेड लेते हो तो प्रॉफिट एंड लॉस जो पीएनएल आपका पैनल होता है वो फ्लक्चुएट होता है और वो आपके साइकोलॉजी को ट्रिगर करता है। अब जैसे ही मान लो आपने एक ऑप्शन बाय किया सौ क्वांटिटी, अब जैसे ही आपने ट्रेड करना स्टार्ट किया, आपने प्लान करके क्या रखा था कि एज पर माय एज मैं फाइव थाउजेंड का रिस्क लूंगा एंड बदले में फिफ्टीन थाउजेंड का रिवॉर्ड चाहिए मुझे मार्केट से। ये आपका प्लानिंग था। लूंगा तो पांच हजार का लॉस लूंगा और प्रॉफिट पंद्रह हजार लूंगा, उससे कम मैं नहीं लूंगा क्योंकि विन रेट जो है ऑलमोस्ट फिफ्टी परसेंट है एंड यही मेरा एज है। अगर ये चीज मैं फॉलो करूंगा तो मार्केट से पैसा लेके आने से मुझे कोई नहीं रोक सकता। देखो होता क्या है, पहला दिन ट्रेड लेने गए, आपने ट्रेड लिया मान लो ढाई सौ क्वांटिटी ऑप्शन या फिर दो सौ क्वांटिटी, कुछ भी क्वांटिटी समझ लो। इसके बाद आपका पीएनएल हो जाता है चलना शुरू, दो हजार का प्रॉफिट, ढाई हजार।
का प्रॉफिट, तीन हजार का प्रॉफिट, चार हजार का प्रॉफिट, पांच हजार का प्रॉफिट, छह हजार का प्रॉफिट, एंड फिर घट के ये पांच, चार, तीन, दो, एक, जीरो करते करते आपका फाइव थाउजेंड का लॉस दिखा देता है वो मार्केट। अब प्रॉब्लम क्या है, देखो आप प्लान करके आए थे कि पांच हजार का लॉस मैं ले लूंगा, बट मार्केट ने क्या किया ना, आपको छह हजार का प्रॉफिट भी दिखा दिया। अब आप परेशान हो गए, बोले यार फाइव थाउजेंड में निकल जाना चाहिए था, नहीं रुकना चाहिए था, फाइव थाउजेंड क्यों छोड़ दिया मैंने, फाइव थाउजेंड में प्रॉफिट जबरदस्त था, अभी निकल जाता five thousand six thousand at least लेके, तो मतलब कि पांच हजार लॉस और पांच हजार प्रॉफिट, यानी कि दस हजार रुपया मैं आज मार्केट से सेव कर लेता। आपने बोला छोड़ो हटाओ, मैं अपने एज को फॉलो करूंगा, भैया मैं रिस्क रिवॉर्ड फॉलो कर रहा हूं, ये सब तो होते रहेगा, stop losses is the part of game. आप पांच हजार का लॉस बुक कर लेते। अगले दिन फिर आप आए trading में, फिर क्या हुआ, मार्केट पहले दिखाता है आपको वही ढाई हजार, तीन हजार, फिर घट के जीरो हुआ, फिर बढ़ना शुरू हो गया, आपको लगा आज तो पंद्रह हजार देगा, मैं निकल जाऊंगा मार्केट से। मार्केट फिर जीरो हुआ और ऐसे करते करते मार्केट ने फिर आपको चार पांच हजार का प्रॉफिट दिखा दिया, सात हजार का प्रॉफिट दिखा दिया। आपको लगा निकल जाऊं, फिर बोला यार नहीं, कल तो पांच हजार का लॉस किया है ना, पांच हजार में निकलूंगा तो ब्रेक इवन भी नहीं हो पाऊंगा ब्रोकरेजेस लेके, तो क्या करना चाहिए। मेरा एज है वन इस टू थ्री, मैंने रिस्क डिफाइन किया फाइव थाउजेंड का और रिवॉर्ड डिफाइन किया है फिफ्टीन थाउजेंड का, मैं पांच हजार में कैसे निकलूंगा, पांच हजार प्रॉफिट निकला, छह हजार प्रॉफिट निकला। अभी समझना, अभी जज मत करो मुझे, पहले पूरा वीडियो देख लो, उसके बाद बात करना, कंक्लूजन अभी ड्रॉ नहीं करना है। आप उसके बाद भी अपने एज को फॉलो करते हो, एंड एज क्या कराता है आपको, फाइव थाउजेंड का लॉस। मन मार के आप कैसे कैसे करके फाइव थाउजेंड का लॉस बुक कर लेते हो, ठीक है। अगले दिन फिर आप मार्केट में आते हो इस प्लानिंग में कि आज जो है ट्रेलिंग स्टॉप लॉस यूज करूंगा, आज जो होगा मैं प्रॉफिट बुक कर लूंगा, ये कर लूंगा, वो कर, पूरा दिमाग लगाते हो। बट मार्केट क्या करता है उस दिन आपको डायरेक्टली आपका पोजीशन बाय करते हो एंड लॉस में चलना शुरू हो जाता है, और जाते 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 फाइव थाउजेंड का लॉस आपको मिलता है। स्टॉप लॉस पूरा, मतलब ये बंदा जो है ना, ये स्टॉप लॉस लेता है फाइव थाउजेंड का लॉस। चौथा दिन वो बंदा फ्रस्ट्रेट हो चुका है, बट फिर भी अपना डिसिप्लिन बना के, एज बना के मार्केट में चल रहा होता है। मार्केट क्या करता है ना, उसको पहले दिखाता है फाइव थाउजेंड का प्रॉफिट, फिर दिखाता है सिक्स थाउजेंड का प्रॉफिट, एंड घट के हो जाता है जीरो। अब उसको लगता है यार फिर से पांच हजार लॉस हो जाएगा, आज फिर लॉस बुक करना होगा, मार्केट मौका दे रहा था छह हजार पांच हजार लेने का, क्यों नहीं लिया मैं। एंड मार्केट वहां से चलना शुरू कर देता है फिर से उसके डायरेक्शन में। एंड फाइव थाउजेंड का जैसे ही प्रॉफिट उसको दिखता है, वो बंदा खुश जाता है, बोला भाड़ में जाए मार्केट में, पांच हजार अपना बुक करता हूँ भाई, वो पांच हजार बुक कर लेता है। लेकिन अब दिक्कत ये होता है ना कि कभी भी मार्केट आपको मान लो पांच हजार दिखाया, फिर नीचे गया, फिर वापस से पांच हजार जा रहा है, तो वो पांच हजार नहीं जाएगा उस दिन, वो दस हजार पंद्रह हजार का भी प्रॉफिट देगा। यही दिन तो आपका टारगेट बुक होता है। ये बंदा एग्जिट करता है एंड मार्केट फिर रुकता नहीं है, मार्केट चला जाता है सिक्स के, सेवन के, एट के प्रॉफिट, टेन के, ट्वेल्व के, फिफ्टीन के, ट्वेंटी फाइव के तक का प्रॉफिट हो सकता था अगर वो बंदा रुकता। ये वो कैलकुलेट करता है। अब बैठ के वो दिमाग लगाता है, मैं अगर इस प्रॉफिट को राइट करता तो आज पच्चीस हजार बनता, एक दिन में मेरा सारा लॉस रिकवर होकर मैं प्रॉफिट में आ जाता। यार क्या कर दिया मैंने, गलती कर दिया, आज कम से कम पंद्रह हजार में बुक करता तो ब्रेक इवन हो जाता है। कल फिर वो दिमाग लगाता है, बोला नहीं फुल टारगेट, उससे पहले कोई उपाय नहीं, पूरा टारगेट बुक करने के लिए वो जाता है मार्केट में एंड ट्रेड लेता है और फिर मार्केट उसको पांच हजार का प्रॉफिट देता है, वो नहीं निकलता है, छह हज़ार का प्रॉफिट में नहीं निकलता। वो बोलता है कि नहीं मैं स्टॉप लॉस ले लूंगा बट टारगेट पंद्रह हज़ार से एक रुपया नीचे नहीं लूंगा, एंड मार्केट उसको फाइव थाउजेंड का लॉस फिर से देता है। पांचवा दिन क्या होता है कि उसका प्रॉफिट चलना शुरू होता है, वो देखता है कि आज मैं पक्का पंद्रह हजार तक राइड करूंगा। पांचवा दिन बंदा फिर फ्रस्ट्रेशन में रहता है, बोला नहीं भाई मैं आप पांच हजार बुक करूंगा तो पांच हजार बुक करूंगा। वो फिर फाइव थाउजेंड रुपीज बुक कर लेता है, ठीक। एंड जैसे ही पांच हजार बुक करता है फिर उसी दिन मार्केट फिर पंद्रह हजार जाने वाला होता है, एंड उसको फिर रिग्रेट होता है कि यार क्या कर दिया मैंने, मुझे प्रॉफिट राइड करना था, और इस चक्कर में वो टोटल मार्केट में दस हजार का नुकसान करा लेता है। लेकिन इंस्टेड ऑफ डूइंग दिस अगर वो बंदा अपने एज को फॉलो करता है, जिसका मैं रिजल्ट आपको भी बताऊंगा और एक सरप्राइज पॉइंट आपको भी समझना होगा वो जो आने वाला है, कि अगर ये चीज को फॉलो करता क्या रिजल्ट मिलता उसको, पांच हजार लॉस, पांच हजार लॉस, पांच हजार लॉस, पंद्रह पंद्रह प्रॉफिट, एग्जैक्टली पंद्रह हजार का वो प्रॉफिट में रहता। ये एज अगर वो डिफाइन करता। ये तो हुआ पहला पार्ट। अब मैं आपको बताता हूं वो सरप्राइज फैक्टर जो कि आपको समझना है। ये क्या किया ना, ये दोनों चीजों को मिक्स किया, ये ये वाला चीज को भी फॉलो करना चाहा, ये ये वाला चीज को भी फॉलो करना चाहा। अगले दिन मान लो फिर से वो बड़ा टारगेट के लिए रुकेगा, डे सिक्स अगर हो जाए और दो दिन का वो लॉस खा चुका है, मार्केट का पोटेंशियल देख लिया और वो बड़ा प्रॉफिट छोड़ दिया, अगले दिन वो बोला फिर कि बड़ा प्रॉफिट बुक करेंगे। क्या किया वो, पांच हजार का प्रॉफिट दिखा, नहीं निकला, पांच हजार का फिर से लॉस लिया। ये लॉस उसका बढ़ के पंद्रह हजार हो जाएगा। बट इस बंदा का क्या होगा, पांच हजार का लॉस होगा, एक स्टॉप लॉस जाएगा, फिर भी दस हजार का प्रॉफिट में रहेगा। लेकिन इंस्टेड ऑफ डूइंग दिस अगर ये बंदा यही वाला रूल को भी फॉलो करता ना कि चलो पांच हजार में ही निकलेंगे, तो पहला दिन उसको होता पांच हजार का प्रॉफिट, अगले दिन उसको होता पांच हजार का प्रॉफिट, अगले दिन एक स्टॉप लॉस जाता, उसके अगले दिन भी होता पांच हजार का प्रॉफिट, एंड उसके अगले दिन भी होता पांच हजार का प्रॉफिट। कितना प्रॉफिट बनता उसका, दस, दस, बीस माइनस पांच, यानी कि पंद्रह हजार रुपया। जो रिजल्ट वो यहां से बनाता अपने एज को, इस एज को फॉलो करके, वो रिजल्ट वो यहां से भी बना लेता प्लस पंद्रह हजार। लेकिन गलती क्या हुआ है कि इस चीज को मिक्स कर दे रहा है इस चीज के साथ। तो मेरा कहने का मतलब है कि अगर आप मान लो trading में आते हो और आपको एक दिन स्मॉल प्रॉफिट होता है, चार दिन आप स्मॉल प्रॉफिट बुक करते हो और मार्केट बड़ा बड़ा प्रॉफिट देता है, उसके बाद आप अपना माइंडसेट बदल लेते हो कि अब मैं बड़ा प्रॉफिट के लिए रुकूंगा और मार्केट आपको स्टॉप लॉसेज हिट करवाता है। ऐसे सिचुएशन को अगर अवॉइड करना चाहते हो तो सिंपल बता रहा हूं, जो मिलता है मार्केट में one is to one, one is to one point five, one is to two, शुरुआत में उसको खुशी खुशी बुक करो, रिग्रेट मत करो। मार्केट आपके बाय करने के बाद, एग्जिट करने के बाद कहाँ गया वो नहीं देखना है आपको, वो प्रॉफिट आपका नहीं है। आप जितना बुक किए किए, एक बार प्रॉफिट आपके अकाउंट में जैसे ये पंद्रह हजार बना लिया आपने, बीस हजार बना लिया आपने, तीस हजार बना लिया आपने, उस प्रॉफिट के बाद ना ऑटोमेटिकली आपका रूल फॉलो होना शुरू हो जाएगा। बट शुरुआत में अगर ये सारी चीजों को आप मिक्स करोगे कि एक दिन आप अपना स्ट्रेटजी को फॉलो करोगे, अगले दिन आप उसका स्ट्रेटजी का जो ड्रॉबैक है, जो देख रहे हो कि यार स्ट्रेटजी को फॉलो नहीं करता तो प्रॉफिट बन जाता, तो वहां पे जैसे मैंने अपने Mentorship प्रोग्राम में एक स्ट्रेटजी दिया है, बंदे मुझे कमेंट करते हैं, ऑलमोस्ट हर डे एक ट्रेड मिलता है, एक से दो ट्रेड मिलता है, बट क्या होता है स्टॉप लॉसेस भी हिट होते हैं। अब रिस्क रहता है पांच से दस पॉइंट का, रिवॉर्ड रहता है बीस से पच्चीस पॉइंट का। अब क्या होता है कि जिस दिन ट्रेड चलता है वो पैसा कमाते हैं। बट जिस दिन ट्रेड नहीं चलता है, दूसरा सेटअप चलता है, उनका मैसेज आता है, उनका कमेंट आता है कि ये जो स्ट्रेटजी है इससे ये चीज़ नहीं कर पाता हूँ, इससे ये प्रॉफिट नहीं हो पाता है। तो मैटर क्या करता है कि आप मार्केट से पैसा कमाओ। आप सोच रहे हो कि ये भी फॉलो कर लूँ, वो भी फॉलो कर लूँ, मतलब चित भी मेरा पट भी मेरा अंटा मेरे बाप का, वो नहीं होने वाला मार्केट में। मार्केट में आप एक चीज को फॉलो करोगे, उस चीज में आपको गलती भी होगा, उस चीज में आपका रिस्क भी जाएगा, उस चीज में आपको रिवॉर्ड भी मिलेगा। बट अगर आपका उस चीज में एज है, मान लो आप यही फॉलो करोगे तो भी पैसा कमा लोगे, ये फॉलो करोगे तो भी पैसा कमा लोगे, बट ये अगर फॉलो करोगे ना तो कभी मार्केट में पैसा नहीं कमा पाओगे। तो सिंपल सा आंसर है, जितने भी लोगों को लगता है कि वो over a long period profitable नहीं हो पाते हैं, वो दो चीजों को मिक्स करते हैं। आपको सिंपल बता रहा हूं, दो चीजों को मिक्स करना छोड़ दो। आप बेसिकली जो रिजल्ट ला रहे हो उस रिजल्ट में खुश रहना सीखो, उस पर एक्सपेरिमेंट मत करो कि आज बड़ा प्रॉफिट के लिए रुक जाते हैं, आज ये कर लेते हैं वो कर लेते हैं, छोटा छोटा करो वही चीज, छोटा छोटा प्रॉफिट बुक करो। या तो फिर आप अगर बड़ा रिस्क रिवॉर्ड के पीछे भाग रहे हो, बड़ा प्रॉफिट बुक करना चाह रहे हो छोटे छोटे स्टॉप लॉसेस में पोजीशन को काट के, तो फिर काटते रहो, एक बड़ा पोजीशन मिलेगा। अब जिस दिन बड़ा पोजीशन मिलेगा उस दिन छोटा प्रॉफिट लेके मत भागो, क्योंकि वही दिन तो आपका लॉसेज रिकवर होगा। तो डिस्क्रिप्शन में ऐप का लिंक है, वहां से डाउनलोड कर लेना। Thank you for watching दोस्तों, मिलते हैं किसी नेक्स्ट इंपॉर्टेंट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।